नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel crazy India पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूँ। निकाल बाहर करें रसोई में मौजूद ये तीन सफ़ेद जहर। ये तीन सफ़ेद जहर जो आपके स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हैं, वो आपकी रसोई में ही उपलब्ध हैं, उनको निकाल बाहर करें। इसी के बारे में जानने के लिए कृपया हमारी वीडियो को देखते रहिए। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपने हमारे YouTube channel crazy India को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपकी हेल्थ से संबंधित सभी जानकारियाँ हम लेकर आते हैं, जिससे कि आप घर पर औषधि बनाकर ही उनका इलाज कर सकते हैं और स्वस्थ जीवन जी सकते हैं। अब मैं बात करूंगा निकाल बाहर करें रसोई में मौजूद ये तीन सफ़ेद जहर। हमारी रसोई जो अपने आप में आयुर्वेद की बहुत बड़ी प्रयोगशाला और अस्पताल थी, आज वही रसोई हमारी 90% से अधिक बीमारियों का मुख्य कारण है। रसोई में मौजूद कुछ जहर ऐसे हैं जिनको हम नहीं निकाल सकते और कुछ जहर ऐसे हैं जिनको हम निकाल ही नहीं, निकालना ही नहीं चाहते। ऐसे में आज हम आपको ऐसे ही तीन सफ़ेद जहरों के बारे में बता रहे हैं। आपकी सेहत के लिए ये घोर विष के समान है। समय रहते इनको निकाल दीजिए, जिससे आपका और आपके परिवार का आने वाले समय सेहतमंद रहे। 30-40 साल पहले मनुष्य की औसत आयु कितनी थी? हर मनुष्य 70 से 80 तो कम से कम और हंड्रेड ईयर तक वो हर स्वस्थ व्यक्ति को जीने की उम्मीद होती थी कि वो जिएगा। मगर आज वो मनुष्य अपने आप को खुशकिस्मत समझते हैं जो 70 से 80 साल तक जी जाएं। आज मनुष्य की औसत आयु 50 से 60 साल तक ही रह गई है। हमारी औसत आयु से 20 साल कम कर दिए हैं। अभी ये किसने कम किए? इस भ्रष्ट व्यवस्था ने और हम जैसी आलसी जीवों ने, क्योंकि हमको मेहनत करना पसंद नहीं। वो क्यों, आइए जानते हैं। निकाल बाहर करें रसोई में मौजूद ये तीन सफ़ेद जहर। पहला जहर दानेदार चीनी, एक सफ़ेद जहर। चीनी के नुकसान। अगर आप किसी 50-60 साल के व्यक्ति को पूछेंगे कि भाई साहब आपने सफ़ेद चीनी कब से खानी शुरू की, तो वो यही कहेंगे कि ये 30-40 सालों से जीवन का हिस्सा बन गई है। इससे पहले क्या खाते तो थे? तो इससे पहले या तो मिश्री होती थी या गुड़ होता था। मगर एक साजिश के तहत गांव में गुड़ निकालना अंग्रेजी सरकार ने बंद करवा दिया और सब पर थोपनी शुरू कर दी सफ़ेद दानेदार चीनी, जो शरीर के लिए बिल्कुल जहर है।
पहले के लोग मिश्री को पीसकर या गुड़ से काम चलाया करते थे, चला लिया करते थे, मगर आजकल मेहनत का समय किसके पास है? कौन तो मिश्री को कूटे या गुड़ को घोले, तो तुरंत चीनी डालो और काम खत्म। और उसके नतीजे आप सब देख रहे हैं, किडनी और लीवर काम करते करते थक जाते हैं तो उनकी उम्र और कार्य शक्ति तो कम होगी ही। फिर चाहे वो श्वास रोग हों, लीवर के रोग हों, किडनी के रोग हों, मोटापा हो, sugar हो, हृदय रोग हो, चाहे वो कैंसर हो, हर कोई व्यक्ति इनमें से किसी न किसी बीमारी का शिकार है। तो क्या आप चाहते हैं कि आपके आने वाली पीढ़ी भी इसका शिकार बने? फैसला आपके हाथ है। आप डिमांड करेंगे तो दुकानदार भी मिश्री रखेंगे, आप डिमांड ही नहीं करेंगे तो वो क्यों मिश्री को रखेंगे। दूसरा जहर, सफ़ेद आयोडीन नमक। आयोडीन नमक के नुकसान। आज से करीब 40 साल पहले सरकार ने पश्चिम बंगाल के पाँच जिलों यथा यथा मालदा, जलपाईगुड़ी, दार्जिलिंग और मुर्शिदाबाद एवं नादिया नदिया को घेंगा रोग से ग्रसित घोषित किया था और उन जिलों में आयोडीन युक्त नमक लोगों को ज़बरदस्ती खिलाया गया। बिना आयोडीन वाले नमक की बिक्री पर प्रतिबंध लगा दिया गया। जब विरोध में किसी ने कोई आवाज़ नहीं उठाई तो उसके कुछ साल बाद पूरे देश में ही आयोडीन वाले नमक की बिक्री पर पाबंदी लगा दी और पूरे देश की जनता को ज़बरदस्ती आयोडीन युक्त नमक खिलाया जाने लगा और इसको राष्ट्रीय मुद्दा बना दिया गया। टीवी, मीडिया, हर जगह आयोडीन आयोडीन नमक कर दिया गया, जो आज तक जारी है। अब आयोडीन युक्त नमक या आयोडीन के स्वल्प सिर्फ उसी के लिए ज़रूरी हैं जिसे घेंघा रोग हुआ है, और जिसे ये रोग हुआ ही नहीं है वो अगर आयोडीन खाएगा तो उसके शरीर में उल्टा रोग जन्म ले लेगा। यही हमारे देश में हो रहा है। आज अधिकतर लोग घेंघा, थायराइड की समस्या से ग्रस्त हैं और इस बात पर किसी का ध्यान बिल्कुल नहीं गया। आमतौर पे से उपयोग में लाए जाने वाले समुद्री नमक से उच्च रक्तचाप, डायबिटीज़, लकवा आदि गंभीर बीमारियों का भय भी बना रहता है। सिर्फ आयोडीन के चक्कर में ज़्यादा नमक खाना समझदारी नहीं है, क्योंकि आयोडीन हमें आलू, अरवी के साथ साथ हरी सब्जियों से भी मिल जाता है। तो ऐसे में क्या करें? यहाँ फिर वही हमारा आलसी जीवन सामने आता है। अभी कौन सेंधा नमक का पत्थर लेकर आए और उसे कूटे पीसे उपयोग करे। अगर आप अपने बीवी बच्चों को और अपने परिवार को भला चाहते हैं तो ये काम आपको ही करना होगा। आप सेंधा नमक लाइए और उसको कूटकर उसका यूज कीजिए, उसका कोई नुकसान नहीं और आपकी सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। तीसरा, सफ़ेद आटा अर्थात medha.
मैदे के नुकसान। हमारी आंतों का सबसे बड़ा दुश्मन है ये मैदा। आज हर कोई व्यक्ति कब्ज़, बवासीर से परेशान है। आयुर्वेद में कहा गया है कि पेट से सभी बीमारियां जन्म लेती हैं, तो मैदा पेट का सबसे बड़ा दुश्मन है। आजकल बाज़ार में मिलने वाला भोजन 90% से ऊपर मैदे से ही बना होता है। चाहे आप छोले भटूरे खा रहे हों, चाहे आप पूड़ी सब्जी खा रहे हों, चाहे आप किसी कंपनी के बने हुए बिस्कुट खा रहे हों, और चाहे आप फास्ट फूड के सैंडविच या बर्गर या ब्रेड खा रहे हों, मेरे भाई मैदे में स्वास्थ्य के नाम से एक प्रतिशत भी गुण नहीं है। इसलिए इसके अंधाधुंध प्रयोग से खुद भी बचें और अपने बच्चों को भी बचाएं। ये कब्ज, गैस, मोटापे से लेकर अल्सर और फिर कैंसर तक का कारण बनता है। और आप आटा भी थोड़ा मोटा पिसवाएं और घर में आटा छान छानने की छन्नी भी थोड़ी मोटे छिद्र वाली रखें ताकि अनाज का फाइबर मिल सके। यहाँ फिर वही आलस आ जाता है कि कौन तो चक्की वाले को जाकर कहे, माफ़ कीजिए, आजकल तो शहरों में भी बड़ी बीमारी चली है कि आटा भी पैक होकर आता है। अभी किसको कहेंगे कि मोटा पीसो, इसका भी कारण हमारा ही आलस है। कौन तो गेहूं लाए और कौन उसको साफ करे, कौन उसको पिसवाने के लिए देकर आए और कौन लेकर आए। तो भाई अगर लंबे स्वस्थ जीवन की कामना करते हो तो ये आपको करना ही पड़ेगा। अगर हम अपनी गलतियों को समय पर समय से सुधार नहीं पाएंगे तो एक तो हमारी इनकम कम है और ऊपर से बीमारियों में लगने वाला खर्च ये बढ़ता जाएगा। फिर उसके बाद रोज़ की खिटपिट, आमदनी अठन्नी और खर्चा रुपया, ये एक बहुत बड़ी चैन है जो सिर्फ हमारे स्वास्थ्य से नहीं बल्कि हमारी समृद्धि से जुड़ी है। ये बदलाव धीरे धीरे करके हमको करने ही पड़ेंगे। ये थे दोस्तों इन तीन जहरों को आप अपनी रसोई से बाहर करके अपने स्वास्थ्य को अच्छा बना सकते हैं, क्योंकि इनका आपके स्वास्थ्य पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है। तो ये थी दोस्तों हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। शेयर इसलिए ताकि उन मेरे भाइयों तक भी पहुंचे जिनको इस वीडियो को देखने की सबसे अधिक ज़रूरत है, ताकि वो इस वीडियो को देखकर और इन जहरों को अपनी रसोई से बाहर निकालकर अपने स्वास्थ्य को अच्छा बना सकें। इसके साथ साथ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपकी हेल्थ से संबंधित सभी जानकारियां हम लेकर आते हैं, जिससे कि आप घर पर औषधि बनाकर ही उनका इलाज कर सकते हैं और स्वस्थ जीवन जी सकते हैं, क्योंकि स्वास्थ्य ही जीवन है। धन्यवाद दोस्तों।